जय हिंद Students, आज मैं आपको Osmosis के प्रोसेस के बारे में बताने जा रही हूँ, है ना, बाय द Raisins मीन्स किशमिश के through. Okay, firstly you know about the osmosis. What is the osmosis? पहले आपको ये जानना चाहिए कि Osmosis होता क्या है। Osmosis is the process of passage of water molecules from a region of its higher concentration to a lower concentration through semi permeable membrane. Okay, तो ये आपके पास होती है Osmosis. ठीक है, Osmosis मीन्स इसका जो मूवमेंट होता है वो हमेशा वाटर मॉलिक्यूल्स का from a region of its higher, higher concentration to the lower concentration की ओर मूवमेंट होता है। ओके, इस प्रैक्टिकल को करने के लिए, Osmosis के इस प्रोसेस को जानने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होते हैं किशमिश। देखिए किशमिश बिल्कुल श्रिंक है एकदम, आप देख रहे होंगे। ठीक है, किशमिश चाहिए और सिंपल वाटर चाहिए जिसको कि हम घर में पीने के लिए यूज़ करते हैं। ओके, तो ये दो चीज़ें हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है इस समय। तो हम क्या करेंगे, इसमें से कुछ किशमिश को हमने लिया और उसको क्या करा, हमने एक सिंपल वाटर में डाल दिया फॉर 24 आवर्स। उसके बाद हम 24 आवर्स के बाद देखते हैं कि इसमें हुआ क्या है। ठीक है, ये इसका फर्स्ट केस है, थ्री केस होते हैं। इसका फर्स्ट केस हम देखते हैं कि इसमें हुआ क्या है। ओके, इसे देखने के लिए हम इसे 24 आवर्स के लिए रख देते हैं। आफ्टर 24 आवर्स, क्योंकि मुझे यहाँ प्रैक्टिकल एक साथ दिखाना है, आप घर में 24 आवर्स के बाद ही इसको ऑब्जर्व करेंगे कि रिजल्ट आपका क्या हुआ। ठीक है, तो 24 आवर्स के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका रिजल्ट क्या हुआ है। आफ्टर 24 आवर्स आप देख सकते हैं कि किशमिश दूर से ही आपको कैसी नज़र आ रही है। ठीक है, हम इसको दूर से देखते हैं तो हमें काफ़ी बड़ी भी इसका साइज़ वॉल्यूम जो है वो काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा है। हम इसको पास से लेके देखते हैं, देखिए तो इसका साइज़ कितना ज़्यादा बढ़ चुका है, पूरा वॉल्यूम इसका बढ़ चुका है। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि इसकी एक प्रोसेस होती है। वो क्या प्रोसेस होती है? Osmosis. Osmosis जो मैंने आपको अभी बताया। ठीक है, उसके अंदर आपके पास केस होते हैं, थ्री केसेस होते हैं। इसमें फर्स्ट केस जो आपके स्वेल अप हुई है, स्वेल अप क्यों हुई है? When the medium surrounding the cell, ठीक है, medium surrounding the cell, cell का जो मीडियम पूरा सराउंडिंग होता है, इसका पूरा जो सराउंडिंग था, है ना, poses a higher water concentration, ठीक है, then that inside the cell, cell के इनसाइड के, इसके अंदर की तुलना में इसका कंसंट्रेशन कैसा था, ठीक है, कम था और इसका ज़्यादा था, right. And the surrounding solution is called the hypertonic solution. और इसी को हम क्या बोलते हैं, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं। When a cell is placed in a hypertonic solution, अगर हम किसी भी सेल को इस हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में डालते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, है ना, वाटर मॉलिक्यूल्स, जो वाटर के जो मॉलिक्यूल्स है एंटर इनटू द सेल, वो इस सेल के अंदर चला गया, मीन्स हमारे जो Raisins थे इसके अंदर चला गया ड्यू टू Osmosis. किसके थ्रू? Osmosis के थ्रू, ड्यू टू Osmosis के कारण ये इसके अंदर चला गया। And this is, and this is the result of that cells क्या हो गई, स्वेल अप हो गई। क्या हो गई, ये पूरी तरह से स्वेल हो गई, फूल गई है, ठीक है, इनका वॉल्यूम काफ़ी बढ़ गया है। ये था इसका केस वन। ओके, ये सॉल्यूशन कैसा था आपका, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन था, जिसके कारण कि आपके पास जो किशमिश थी वो पूरी तरह से स्वेल अप हो गई थी। Okay students, now your next topic is that next case, second case. Second case में क्या होता है, व्हेन द मीडियम, ठीक है, when the medium surrounding the cell has a lower water concentration, ठीक है, और a higher solute concentration than that of solution inside the cell, ठीक है, कैसा होगा, सॉल्यूट लोअर वाटर कंसंट्रेशन होगा than the inside the cell, cell के अंदर की तुलना में बाहर के साइड लोअर होगा। The solution is called hypertonic solution, उसे हम क्या बोलते हैं, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं। When a cell is placed in hypertonic solution, water molecules move out from the cell, तो जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो कैसे हो जाएँगे, बाहर की तरफ आ जाएँगे, ठीक है, एनवायरनमेंट के। और जब आपके पास सेल होगी वो रिजल्ट के अकॉर्डिंग कैसे हो जाएगी, श्रिंक्ड हो जाएगी। देखिए उसका भी एक प्रैक्टिकल है। आपके पास ये जो स्वेल्ड थे, ठीक है, इसलिए हमने क्या करा, कुछ एक बाउल में हमने शुगर लिया, क्या लिया, शुगर लिया, और इस शुगर में हमने क्या करा, कुछ आपके पास जो थी, अ, वाटर डाला, उसमें क्या डाला हमने, थोड़ा सा वाटर डाला, ठीक, इसका कलर भी आपका चेंज हो जाएगा। इसको हम क्या करेंगे, पूरा घोल लेंगे अच्छे से, स्पून के थ्रू, फिंगर के थ्रू इसको हम बहुत अच्छे से घोल देंगे। घोलने के बाद हम इसमें क्या करेंगे, कुछ आपके पास जो ये, अ, स्वेल्ड अप आपके पास किशमिश थी, इसे हम इसके अंदर डाल देंगे, ठीक है। फोर किशमिश को हम इसके अंदर आराम से डाल देते हैं, ठीक है। और फिर उसको हम कितनी देर के लिए, ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए उसे हम वापस रख देते हैं, जैसे कि हमने पहले किया था। ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए हम क्या करते हैं, इसे वापस रख देते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फोर आवर्स के देखिए भी आप देख रहे होंगे इसका, ये पूरा कंसनट्रेटेड आपके पास पूरा सॉल्यूशन है, उसमें मैंने जो फुली भी आपके पास स्वेल्ड किशमिश थी वो सारी मैंने इसके अंदर डाल दी। लेकिन ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद हम देखते हैं कि क्या होता है कि जो आपके पास किशमिश थी वो वापस कैसे हो जाती हैं, श्रिंक्ड हो जाती हैं। कैसे हो जाती हैं ये, वापस से श्रिंक्ड हो जाती है। ऐसा क्यों होता है, अभी मैंने आपको बताया। देखिए ये आपके पास श्रिंक्ड हो चुकी हैं, दिख रही होंगी आपके पास, ठीक दिख रहा है। ये ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद आप देखते हैं तो ये वापस कैसे हो जाती है, श्रिंक्ड हो जाती है। श्रिंक्ड क्यों हुई, अभी मैंने आपके पास बताया, क्योंकि इसके जो आपके पास जो सेल था, मीन्स जो आपके पास किशमिश थी, इसके जो बाहर का था, जो वाटर का कंसंट्रेशन था, ठीक है, वो कैसा था? लोअर था इनसाइड द सेल. सेल की तुलना में कैसा था? कम था। तो जो सेल था उसके अंदर का वाटर कहाँ चला गया? वापस बाहर चला गया। और जो आपके पास किशमिश थी वो वापस कैसी हो गई? श्रिंक हो गई। कैसी हो गई वो? श्रिंक हो गई। तो ये आपके पास है Osmosis का प्रैक्टिकल Students. इसे बहुत अच्छे से करिएगा और करने के साथ इसके पूरी प्रोसेस को मुझे बताइए भीगा कि आपको ये प्रैक्टिकल कैसा लगा। ओके Students, इसको लर्न भी करिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इसके जितने भी आपके पास मैंने केस बताए, फर्स्ट और सेकंड केस, वो घर पे प्रैक्टिकल के थ्रू करके ज़रूर देखिएगा। Thank you students.